हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कॉम्प्लिकेटेड स्पोर्ट्स चैनल में। तो आपका दोस्त आपका भाई आपके लिए ये वीडियो लेके आ गया है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hockey world cup दो हज़ार अठारह में जो आज पहला मुकाबला खेला जाएगा, यानी कि फर्स्ट क्वार्टर फाइनल आज का, जो कि अर्जेंटीना वर्सेस इंग्लैंड के बीच खेला जाएगा। बात करेंगे दोनों ही टीमों की Team News और जानेंगे क्या Playing इलेवन रहने वाली है दोनों ही टीमों की, और बनाएंगे अपनी ड्रीम इलेवन की एक हेड टू हेड और स्मॉल लीग की बेस्ट टीम। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखें और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है
तो प्लीज़ अपने इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने इस भाई को सपोर्ट करें और इस चैनल को आगे तक ले जाने में अपने इस भाई को मदद करें। तो बात कर लेते हैं दोस्तों अर्जेंटीना वर्सेस इंग्लैंड का जो पहला क्वार्टर फाइनल आज जो खेला जाएगा उसके बारे में। <clears throat> आपको बता दें कि आपको पता ही होगा कि कलिंग स्टेडियम भुवनेश्वर में सारे मुकाबले खेले जा रहे हैं इसके। और अगर आप डेट और टाइम देखना चाहें यानी कि मैच डिटेल देखना चाहें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बात कर लेते हैं Team News को, तो आपको पता होगा जो अर्जेंटीना जो है पिछला मुकाबला जो हारी थी फ्रांस से, तो काफ़ी चौंकाने वाला शॉकिंग था ये। तो एक दो चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे अर्जेंटीना की तरफ से, क्योंकि अर्जेंटीना जो है काफ़ी अच्छी टीम है और फ्रांस से हार जाना ये थोड़ा सा शॉकिंग रहा होगा अर्जेंटीना के लिए। तो एक दो चेंजेस जरूर करेगी टीम। और पहला क्वार्टर फाइनल है तो अपनी जो बेस्ट स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ टीम है उसको लेकर उतरने की कोशिश करेगी अर्जेंटीना। तो चलिए देख लेते हैं हेड टू हेड मुकाबले क्या कहते हैं दोनों ही टीमों के। देखिए बात करते हैं हेड टू हेड अगर दोनों ही टीमों के जो हुए हैं सिंस दो हज़ार तेरह से, तो सात मुकाबले खेले गए हैं दोनों ही टीमों के बीच, जिसमें से अर्जेंटीना ने चार और इंग्लैंड ने एक भी मुकाबला नहीं खेला है, एक भी मुकाबला नहीं जीता है। और आप एक चीज़ देख रहे होंगे यहाँ पर तीन मुकाबला जो है यहाँ पर ड्रॉ रहा है। तो अर्जेंटीना या तो जीती है या तो मुकाबला ड्रॉ रहा है, तो इंग्लैंड एक भी मुकाबला नहीं जीते हैं। और वहीं बात कर लेते हैं वर्ल्ड कप में, तो दोनों ही टीमों के बीच वर्ल्ड कप में आठ मुकाबले कुल खेले गए हैं, जिसमें से अर्जेंटीना ने दो, इंग्लैंड ने तीन और तीन मुकाबला ड्रॉ रहा है। तो यहाँ पे जो है इंग्लैंड का जो पलड़ा यहाँ भारी नज़र आ रहा है। तो यानी कि टीम जो है दोनों ही अच्छी है। और अभी प्रेजेंट की बात करें तो इंग्लैंड और अर्जेंटीना दोनों ही बराबर टक्कर की टीम है, तो आपको टक्कर का मुकाबला देखने को मिल जाएगा आज के मुकाबले में। और वहीं बता देते हैं जो Playing इलेवन रहने वाली है दोनों ही टीमों की, तो जे भिवाल्डी जो कि गोलकीपर होंगे अर्जेंटीना के, जी पिलट और यहाँ से जी गिलार्डी, P Ibarra, I Ortiz, J Lopez, Emery, L Rossi, L Villa, A Majlil और एल मार्टिनेज। तो ये Playing इलेवन हो सकती है अर्जेंटीना की तरफ से। और अगर आप यहाँ पे बात कर लेते हैं इंग्लैंड की जो Playing इलेवन की, तो जी पिनर जो कि गोलकीपर है इनके, ये खेलते नजर आ जाएंगे। एम ग्लोर ने काफ़ी अच्छे हैं प्लेयर ये, और A Dixon, L Sanford, M Howrey, I Sloan, D Ems, B Middleton और जे गर्ल, एम क्लान और एल एंसल। तो ये जो है इंग्लैंड के हॉकी के जो आज की Playing इलेवन है ये रहने वाली है।
और वहीं बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की तरफ से जो की प्लेयर होंगे, तो अर्जेंटीना की तरफ से ए मजलील और जी पिलट और इंग्लैंड की तरफ से एल अंसल और एम ग्लोरने। तो इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। और देख लेते हैं हमारी जो ड्रीम इलेवन की टीम रहने वाली है क्या रहने वाली है आज के इस मुकाबले के लिए। बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहले गोलकीपर सेक्शन की, तो आपको बता दें गोलकीपर में यहाँ पे जॉर्ज पिनर को मैंने यहाँ पे पिक किया है। मेरे हिसाब से जो हेड टू हेड और स्मॉल लीग के जो बेस्ट चॉइस रहने वाले हैं यही रहने वाले हैं। और अगर आप यहाँ पे खेलना चाहें ग्रैंड लीग तो ट्राई कर सकते हैं। हालांकि पिछले मुकाबले में माइनस चौवालीस दिया था इन्होंने, लेकिन ऐसा नहीं है, गोलकीपर कभी माइनस देता है तो कभी आपको अच्छा पॉइंट देगा। तो आप यहाँ से चाहे तो जुआन बिवलाडी को ट्राई कर सकते हैं, ग्रैंड लीग में काफ़ी अच्छे पिक होने वाले हैं। वहीं डिफेंडर सेक्शन की बात करें तो देखिए गेंजोलो पिलट और मार्क ग्लोरने, ये दोनों को आपको लेकर चलना ही चलना है हर हालत में। और वहीं आपको बता दें यहाँ से जो डिफरेंशियल पिक है मैंने इबारा को पिक किया और एलैम सनफोर्ड, तो यहाँ से इन चारों को मैंने पिक किया। अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहें तो इन दोनों के जगह पे, इन दोनों को छेड़छाड़ बिल्कुल नहीं करना, इन दोनों के जगह पे आपको लेके चलना है यहाँ से डिक्सोन को और यहाँ से लुक ट्रेलर नहीं, माइकल हॉड़े को आप ट्राई कर सकते हैं, जुआन गिलार्डी इनको आप ट्राई कर सकते हैं। तो इन तीन चार में से किन्हीं को ट्राई कर सकते हैं। हालांकि ज़्यादा अच्छा आपके लिए एडम डिक्सन ही रहने वाले हैं, मैंने यहाँ पे इनको ड्रॉप किया है। तो इन दोनों के तो आपको लेकर चलना ही चलना है। क्रेडिट के कारण मैंने यहाँ इन पर इनको ड्रॉप किया है, वरना मैं इबारा के जगह पे इनको ही पिक करने वाला था एडम डिक्सन, क्योंकि काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। तो आप देख लीजिए आप क्या करना चाहते हैं। और वहीं मिडफील्डर की बात करें तो मैंने तीन मिडफील्डर लगे, मैथिस रे और यहाँ से मैंने लिया है मैथिस रे के साथ जो डेविड एम्स को यहाँ से मैंने लिया है और यहाँ से मैंने लिया जैक वेलर को। और अगर आप ट्राई करना चाहें तो आपके पास जो ऑप्शन है जुआन लोपेज, काफ़ी अच्छे ऑप्शन है आपके पास। और ऑप्शन की बात करें अगर आप ग्रैंड लीग लीग ट्राई करना चाहते हो चाहते हो तो यहाँ से ट्राई कर लेना हैरी मार्टिन को, काफ़ी अच्छे पिक होने वाले हैं, काफ़ी अच्छे प्लेयर है तो हैरी मार्टिन को। जेम्स गॉल एक अच्छे प्लेयर हैं, इनको आप ट्राई कर सकते हो। जुआन लो, लोपेज। तो ये तीन चार ऑप्शन है जिनको आप मिडफील्डर में ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहो तो कर लेना, काफ़ी अच्छे पिक हो जाएंगे। वही फॉरवर्ड फील्डर की बात करें तो यहाँ से मैंने अगस्तिन मजलील, इनको तो आपको फॉरवर्ड में ट्राई करके चलना ही चलना है। और यहाँ से मैंने ले लिया है यहाँ से लुका विला को और लिया मंसेल, तो ये सब काफ़ी अच्छे पिक रहने वाले हैं मेरे हिसाब से फॉरवर्ड में। और मार्टिस पेडेस यहाँ से आप चाहो तो ट्राई कर लेना। लुकास मार्टिनेज, इनको आप ग्रैंड लीग में चाहो तो ट्राई कर लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन बना के अच्छे पिक हो जाएंगे। तो और कुछ बेस्ट ऑप्शन है नहीं तो मैं सजेस्ट नहीं करने वाला हूँ। तो बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की जो चॉइस रहने वाले थे। कैप्टन के जो एक नंबर दावेदार रहने वाले हैं वो है पिलियाट, काफ़ी अच्छे दावेदार रहने वाले हैं क्योंकि आप इनका परफॉर्मेंस देखें तो लगातार सभी मैचों में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है इन्होंने। और देख सकते हैं हर मैचों में काफ़ी अच्छा पॉइंट स्कोर किया है। तो अगर आप बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ जाना चाहते हो तो यही कैप्टन के बेस्ट दावेदार है, तो आप इनके साथ जा सकते हैं। और वाइस कैप्टन के लिए मैंने यहाँ से मार्क ग्लोरने को चुना है और आप चाहें तो चेंजेस करके मैथिस रे को ट्राई कर सकते हैं या डेविड एम्स को भी ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप फॉरवर्ड से ट्राई करना चाहते तो अगस्तिन मजलील को ट्राई कर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे रहने वाले इस कॉम्बिनेशन के साथ जा सकते हैं आप। कैप्टन पिलियट और वाइस कैप्टन अगस्तिन मजलील तो काफ़ी अच्छे पिक होने वाले हैं, लेकिन मैंने इन दोनों को ट्राई किया है। आप थोड़ा सा चाहो तो बिल्कुल एक दो चेंजेस कर लेना। तो देख सकते हैं हमारे टीम में जॉर्जे पिनर है, जो गोंजेल पिलट है, मार्क ग्लोरने है, लैम सनफोर्ड है, पिड्रो इबारा है और यहाँ से है मैथिस रे है, डेविड एम्स है, जैक व्हीलर है, अगस्टिन माजलिल है, लैम अंसल है, लुकास विला है। तो ये हमारी टीम रहने वाली है इस मुकाबले के लिए। और अगर आप जाना चाहते हो एक दो चेंजेस करके जा सकते हैं, काफ़ी अच्छे पिक हो जाएंगे सारे प्लेयर्स आपके लिए। और उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ अपने इस भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। Video Dekhne Ke Liye Aapka दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।